अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे शामी कबाब। इसके लिए 250 ग्राम कीमा लिया हुआ है, इसे साफ़ धो के लिया हुआ है। 150 ग्राम चने की दाल है, इसे हमने चार घंटा पहले भिगा के रखा हुआ था, इसे साफ़ धो के लिया हुआ है। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है, वन टेबल स्पून चिली फ्लेक्स है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर है, वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर है। ये मेरा अपना घर का बना हुआ है, इसकी वीडियो मैंने डाली हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, दो प्याज है, इसे हमने मोटा कट करके रखा हुआ है, एक आलू है, इसके हमने छिलके निकाल के पीस करके रखे हुए। सबसे पहले अभी हम कुकर में कीमा डालेंगे, चने की दाल डालेंगे और सारे मसाले डालेंगे। ये बनाना बहुत आसान है, ये खाने में भी बहुत टेस्टी रहता है। इसी तरीके से मैंने दूसरे भी शामी कबाब की रेसिपी डाली हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। अभी इसमें हम टू टेबल स्पून तेल डालेंगे और एक ग्लास पानी डालेंगे और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सब मिक्स करके कुकर को हम बंद करके चार सीटी आने तक रख देंगे। चार सीटी में सब अच्छे से गल जाएगा, कीमा, आलू, मसाले हमारे अच्छे से हो जाएँगे। यहाँ पे चार सीटी आ गई है, अभी हम चेक करेंगे। देखो माशाल्लाह इसमें खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, गल गया। इसमें जो पानी है इसे हम फास्ट आँच पे रख के सुखाएँगे, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। ये अच्छे से सूख के रेडी हो गया है। इसे अभी हम एक बर्तन में निकालेंगे और ठंडा होने के लिए देंगे। ये अच्छे से ठंडा हो गया है, रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अभी इसे हम मिक्सर के जार में डाल के इसको बारीक पीसेंगे। इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। देखो ये बारीक पीस के रेडी हो गया है। इसी तरीके से हम पूरा बैटर तैयार करेंगे पीस के। यहाँ पे हमारा बैटर अच्छे से रेडी हो गया है। इसमें अभी हम हरी धनिया डालेंगे। हरी धनिया से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और एक अंडा डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे और आधे घंटे के लिए हम फ्रिज में रखेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। थोड़ा ये हल्का पतला लग रहा है ना अंडा डालने के बाद, तो इसको फ्रिज में रखते तो ये अच्छे से सेट हो जाता है। देखो आधा घंटा हो गया, ये अच्छे से सेट हो गया है। अभी हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और दोनों हाथों पे अच्छे से तेल लगाएँगे और इसके कबाब तैयार करेंगे। छोटे या बड़े आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हुए। अगर आप लोग को तीखा ज़्यादा या कम लगता है तो चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल आप अपने हिसाब से करें। तो इस तरीके से हमको बनाना है। यहाँ पे हमारे कबाब बन के रेडी हो गए। अभी यहाँ पे हमने कढ़ाई ली हुई है, गरम हो गई, इसमें हम तेल डालेंगे। हमको इसको शेलो फ्राई करना है और तेल गरम होने के बाद हम कम आंच पे रख के इसको फ्राई करेंगे, फास्ट आंच पे नहीं रखना है हमको। देखो ये पकना स्टार्ट हो गए, इसमें खुशबू आना भी स्टार्ट हो गई है। अब इसे हम पलटाएंगे, दोनों तरफ से हमको गोल्डन ब्राउन करना है ना। इसी तरीके से सारे कबाब तैयार हो गए हमारे, पक के रेडी हो गए। अब इसे हम निकालेंगे।
ना, निकालने के बाद इसे अभी हम सर्व करेंगे। यहाँ पे हमारे कबाब बनके रेडी हो गए। आप लोग भी बनाएं, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.